जोहार संगी साथी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज का ये वीडियो उन तमाम परीक्षार्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है जिन्होंने भी JSSC lab assistant का एग्ज़ाम दिया है। दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर से देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण आज का ये वीडियो होने वाला है। JSSC के द्वारा JSSC lab assistant का answer key जो है वो जारी कर दिया गया है, ठीक है, हाल ही में जारी किया गया है। लेकिन जैसे ही जारी किया गया है तब से स्टूडेंट और भी ज़्यादा परेशान हो गए हैं, क्योंकि answer key के नाम पे केवल आंसर दिए गए हैं और क्वेश्चंस दिए गए हैं, वहाँ पर आपका रिस्पॉन्स नहीं दिया गया है, ठीक है। और बहुत कम ही स्टूडेंट है जो कि आंसर लिख के लाए थे। ऑब्वियस बात है, ऑनलाइन एग्जाम था तो लिखना तो बहुत मुश्किल है, ठीक है। कोई कोई लिख के आए थे, उन्होंने अपना आंसर मिलाया, लेकिन जिन्होंने लिख के नहीं लाया था उनके लिए परेशानी हो गया, क्योंकि हर एक क्वेश्चन को याद रखना बहुत ही मुश्किल है। डेढ़ सौ क्वेश्चन था और डेढ़ सौ क्वेश्चन में सभी रेस्पॉन्स को याद रखना बहुत ही मुश्किल है। और इससे में बच्चे भी परेशान है कि पता नहीं कैसा answer key जारी कर दिया गया है जिसमें आपका रिस्पॉन्स ही नहीं दिया गया है, ठीक है। और answer key के नाम पे केवल क्वेश्चन और आंसर दिए गए हैं। तो आपको याद रहेगा तब तो ऑब्जेक्शन करेंगे। जो भी स्टूडेंट याद है उनको, और कुछ कुछ ऐसे भी क्वेश्चन हैं जैसे कि दो तीन क्वेश्चन, दो तीन स्टूडेंट मुझे ऐसे मिले जो कि कह रहे थे कि सर जो आंसर आयोग के द्वारा दिया गया है वो गलत है, ठीक है। तो वैसे में आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। जब आप ऑब्जेक्शन करते हैं तो केवल एक के द्वारा ऑब्जेक्शन किया जाएगा, लेकिन उसका लाभ सभी को मिलेगा। अगर आयोग के द्वारा वो आंसर गलत दिया गया है तो जितने भी स्टूडेंट एग्जाम दिए हैं उन सारे स्टूडेंट्स को उसका नंबर मिलेगा, ठीक है। जिन्होंने सही करेक्ट किया होगा और ऑब्जेक्शन सही पाया गया तो उस, उसका लाभ जो है सभी को मिलेगा, इसीलिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपने सही टिक किया है और आयोग के द्वारा जो आंसर दिया गया है वो गलत है तो आप उसमें ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये चीज़ मुझे भी ख़राब लगा कि आयोग के द्वारा कम से कम रिस्पॉन्स तो देना चाहिए, क्योंकि इस प्रकार का answer key नहीं होता है ना तो हमने पहले देखा था, लेकिन पता नहीं JSSC कैसा आयोग है, आप सभी समझ लीजिए। और ना तो आरटीआई का कभी जवाब मिलता है, ना तो ईमेल का जवाब मिलता है। मैंने कितने सारे ईमेल किए, कितने सारे आरटीआई किए कटऑफ से संबंधित जानकारी पाने के लिए, लेकिन कुछ भी जवाब नहीं आता है आयोग के द्वारा, ठीक है। आयोग में जाकर के बात करने का प्रयास किया, अधिकारी को कुछ भी मालूम नहीं है, ठीक है। तो जब फाइनल answer key आएगा उस टाइम देखा जाएगा कि क्या होगा। अगर कोई यूट्यूब चैनल आपको ये बताता है कि हंड्रेड परसेंट कन्फर्म आपको बताता है कि कटऑफ इतना जाएगा, तो वो गलत बता रहा है, ठीक है। हालांकि गेस किया जा सकता है, लेकिन फिर भी हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं बताया जा सकता है, ठीक है। इसीलिए मैं कुछ भी कटऑफ से संबंधित अभी नहीं कहूँगा, क्योंकि जो मैंने गेस बताया था पहले ही बता दिया था। आज एक प्रकार से कटऑफ का सर्वे कराऊंगा कि कटऑफ कितना जा सकता है, वो आप ही के ऊपर डिपेंड करता है। आज आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना जितना भी करेक्ट आंसर हो रहा है वो लिखेंगे कि आपने कितना करेक्ट आंसर किया है।
आप कमेंट बॉक्स में जाएंगे, कमेंट बॉक्स में जा कर के अपना जिस दिन एग्ज़ाम लिखे हैं, ठीक है, एग्ज़ाम का डेट लिखेंगे कि किस दिन आपका एग्ज़ाम हुआ है, एक अगस्त हुआ है, दो अगस्त हुआ है, ठीक है, जुलाई में हुआ है। जैसे कि किसी का एग्ज़ाम मान लेते हैं पाँच अगस्त को हुआ है तो पाँच अगस्त लिखेंगे, पाँच अगस्त लिखेंगे, अपना सब्जेक्ट लिखेंगे, केमिस्ट्री था, फिजिक्स था या फिर बायो था, ठीक है, केमिस्ट्री लिखेंगे। और आपके अनुमान से आपने जो आंसर की मिलाया है या फिर जो भी क्वेश्चन आपको याद था उस हिसाब से आपने आंसर की देखा है, उस हिसाब से आपका जितना भी मार्क्स बन रहा है या फिर जितना भी मार्क्स, देखिए हर एक क्वेश्चन में दो मार्क्स था, लेकिन जितना भी क्वेश्चन आपने करेक्ट किया है उन करेक्ट क्वेश्चन का यहाँ पे अंक लिखेंगे। मान लेते हैं एक सौ दस करेक्ट किया है तो एक सौ दस लिख देंगे। तो इस प्रकार से आप लिख देंगे और मैं एवरेज करके आपको एक प्रकार से कटअप बना करके अगले वीडियो में अपलोड कर दूंगा, ठीक है। आप ही के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप सहयोग करेंगे तो मैं आपको एक प्रकार से औसत बता दूंगा कि कितना कटअप जा सकता है, क्योंकि कटअप जो है औसत ही जाता है। तो जितने भी स्टूडेंट का जितना भी मार्क्स आ रहा है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ इसमें ऐड कर दीजिएगा कि अपना जो कैटेगरी है वो ज़रूर से लिखिएगा, ठीक है। आप एस टी एस सी हैं, एस टी एस सी हैं तो उसे भी लिख दीजिएगा। अगर ओ बी सी से बिलोंग करते हैं, ओ बी सी में भी B C one B C two होता है तो बी सी वन और बी सी टू ये भी लिख दीजिएगा कि आपका कैटेगरी क्या है, बी सी वन है या फिर बी सी टू है। जनरल से बिलोंग करते हैं तो जनरल लिख दीजिएगा। उसके बाद कोई अगर ई डब्ल्यू एस के स्टूडेंट है तो ई डब्ल्यू एस लिख दीजिएगा। और अपना जितना करेक्ट आंसर हो रहा है उस करेक्ट आंसर की संख्या को ज़रूर से वहाँ पे मेंशन कीजिएगा कि आपका कितना करेक्ट हो रहा है, तभी मैं आपको करेक्ट आपको एक प्रकार से आइडिया दे सकता हूँ कि कटअप कितना जा सकता है, ठीक है। अंदाजे कुछ भी बना देने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि अभी बहुत सारे स्टूडेंट से मेरी बात हुआ, डेढ़ सौ दो सौ स्टूडेंट का मैसेज आया, उनके हिसाब से मुझे कहा गया कि कटअप उनका जो कितना सही है एक सौ बीस एक सौ पच्चीस सभी कह रहे हैं, एवरेज में अभी कह रहे हैं। तो एक प्रकार से अगर आप कमेंट करते हैं तो मैं एवरेज निकाल करके आपको बता दूंगा कि कटअप कितना जा सकता है हर एक कैटेगरी के लिए, ठीक है। और बात रही फाइनल आंसर की, की तो फाइनल आंसर की सितंबर में आएगा, पंद्रह बीस दिन के अंतराल में आता है, ठीक है। अगर किसी को ऑब्जेक्शन करना है तो ऑब्जेक्शन कर दीजिएगा, उस हिसाब से आयोग उसमें थोड़ा फेरबदल करेंगे और आंसर की फाइनल जारी कर दिया जाएगा। और यहाँ पे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि फाइनल आंसर की में उनका रेस्पॉन्स दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए रेस्पॉन्स देने का जो आपका चांस है वो कम है, ठीक है। फाइनल आंसर की में जो भी संशोधन होंगे, जो ऑब्जेक्शन होंगे, उस हिसाब से जो संशोधन होंगे यही आंसर की रहेगा, लेकिन जो आंसर में संशोधन करना होगा वो आंसर में संशोधन किया जाएगा और फाइनल आंसर की आपको दिया जाएगा, ठीक है। सितंबर के पंद्रह बीस तारीख तक देखिए आपका फाइनल आंसर की आ जाना चाहिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा कि कमेंट ज़रूर से कर दीजिएगा कि आपने कितने क्वेश्चंस को करेक्ट किया है, जिससे मुझे पता चल सके कि कटअप कितना जा सकता है, ठीक है। अभी आप ही के लिए लाभकारी होगा। अगले वीडियो में मैं उससे संबंधित एवरेज करके बता दूंगा कि कटअप कितना जाएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। और आज के इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। आगे जो भी अपडेट आते हैं उसका अपडेट पाने के लिए ज़रूर से दोस्तों सामने के बेल के आइकन को भी प्रेस करके रखें। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे ज़रूर लाइक कर दें।